मुंबई से ठाने का सफर अब होगा आसान। मुलुन से घोड बंदर मेट्रो को लेकर बड़ी जानकारी आई सामगा। वडाला कासार वडवली गायमुक के बीच मेट्रो 4 और मेट्रो 4A का निर्मान किया जा रहा है। मेट्रो 4 का निर्मार 58 प्रतिशत जबकि मेट्रो 4A का काम 61 प्रतिशत पूरा हो चुका है। इस योजना के तहट स्टेशन पर स्टेनलेस स्टील, प्लम्बिंग, टाइल्स, पैंट, प्रास्टर, डेक, रूफ टॉप की स्खापना और अन्ने सुविधाय विक्सित की जाएगी। ठाने को मुंबई से जोडने वाली मेट्रो लाइन पर यह सेवा दो चरणों में शुरू की जाएगी। पहले चरण में घोड बंदर और मुलूंड के बीच मेट्रो चलेगी। मुंबई मेट्रो पॉलिटन विजन डेवलोप्मेंट एथोरिटी यानी MMRDA ने इस संबद मे एक महत्वपून अपडेट दिया है। MMRDA ने कहा कि 225 तक मेट्रो 4 कॉलिडोर के पहले चरण पर मेट्रो सेवाई शुरू करने का काम चल रहा है। हालांकि इस मेट्रो लाइन पर सफर करने के लिए यात्रियों को 2026 से 27 तक इंतजार करना पड़ सकता है। मुलुन से ठाने तक घोड़ बंदर रोड मेट्रो लाइन निर्माना धीन है। मेट्रो लाइन के साथ साथ स्टेशन का निर्मान भी तेजी से चल रहा है। इस रूट पर कई स्टेशनों का 50 फिजदी से जादा सिविल कारे पूरा हो चुका है। MMRDA ने अब स्टेशन के सिविल कारेों के साथ साथ पहले चरण में साथ स्टेशनों की फिनिशिंग का काम शुरू करने की तयारी शुरू कर दी है। इसके तहत मुलुन फायर और मजी वाड़ा जक्षन के बीच साथ स्टेशनों का निर्मान किया जाएगा। बताया गया है कि इस काम को पूरा करने में करीब 198 करोड उपे खर्च होंगे। इस योजना के तहट स्टेशन पर स्टेशन पर स्टेनले स्टील की स्थापना, प्लम्बिंग, टाइल्स, पैंट, प्लास्टर, डेक रूफ टॉप और अन्नस विधाय विक्सित की निशिंग का काम शुरू करने के लिए ठेकेदार की तलाश भी शुरू कर दी है। अभी देखने वाली बात यह होगी कि ठाने करो के लिए और जो मुंबई से ठाने तक का सफर करते हैं उनके लिए कब मेट्रो का काम पूरा होगा और कब उनके लिए मुंबई से ठाने का स गफर और भी जादा आसान हो जाएगा इसी प्रकार की अपडेट के लिए जुड़े रहें नेशन्स हिट से